हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं पेटीएम क्रेडिट कार्ड के बारे में। वैसे यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे सिबिल आपको इतना मैटर नहीं करती, लेकिन आपको सिबिल गुड पे है तो चलेगा, लेकिन इतना तो आपको सिबिल होना ही चाहिए। मैं सबसे पहले सिबिल की बात करता हूँ तो सबसे पहले आपको 700 के ऊपर होना चाहिए। मेरा सिबिल जो एक्सपीरिया पे सात सौ बावन है और सिबिल पे जो सिबिल स्कोर है वहाँ पर मेरा सात सौ तीन है। तो मेरा को जो है यहाँ पे क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल हो चुका हूँ और मैं कैसे कैसे सब कुछ स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर मैं लाइव अप्लाई किया हूँ आप लोगों के सामने। तो इस वीडियो के अंदर पूरा का पूरा आप इस वीडियो को वॉच कीजिएगा, तब जाके आप पूरा समझ पाएंगे। और वीडियो को किसी भी तरह की गलती करेंगे तो यार बहुत बड़ा मिस्टेक कर देंगे, तो शायद आपको मतलब इसी के कारण हो सकता है आपको रिजेक्ट भी हो सकता है। तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इस वीडियो को पूरा स्किप मत किए हुए, मतलब आप पूरा वीडियो को देखो और आपको अगर आप एलिजिबल होते हो यार कितना लिमिट मिलता है नीचे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, ठीक है। और किसी तरह की इशूज़ आती है, प्रॉब्लम होती है, वो तो बताना बनता है यार। मेरी तरफ से जितना हो सके मैं आप लोगों को मदद करने के लिए कोशिश करूँगा और वीडियो को पूरा देखो। और मैं हमारे चैनल पे जो यार नए मेहमान हैं उन लोगों को बहुत बहुत स्वागत है यार। चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो, आप लोगों को ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो हर रोज़ देखने के लिए मिल जाएगी। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो यार, और वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर जाना, ठीक है। पूरा वीडियो को देखो, बहुत मज़ा आएगा, बहुत एंजॉय।
तो गाइज अभी हम लोग चलते हैं पेटीएम के अंदर और वहाँ पे जाके अप्लाई करेंगे, सीधा लाइव आप लोगों को दिखा देंगे सब कुछ। तो सबसे पहले जाते हैं हमारे पेटीएम, और मैं आपको बता दूं अगर आप जो इसको डाउनलोड नहीं किया अभी तक तो उसको प्ले स्टोर से या ऐप स्टोर से उसको अच्छे से डाउनलोड कर लीजिएगा, इंस्टॉल भी कर लीजिएगा उसको। अगर आपको नहीं मिलता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट पे आपको लिंक है, वहाँ पे जाके सीधा उसको डाउनलोड कर सकते हो। और ये मेरा रेफर लिंक है, तो आपके लिए भी अच्छा है, मेरे लिए भी अच्छा है। तो यहाँ पे उसको ओपन करने के बाद सबसे पहले सक्सेसफुली आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएगी। तो जैसे कि यहाँ पे देखो Paytm postpaid, Paytm personal loan, यहाँ पे फ्री क्रेडिट स्कोर और यहाँ पे क्रेडिट कार्ड। तो हमें यहाँ पे क्लिक करना है क्रेडिट कार्ड पर, ठीक है। क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो आपको ऐसा एक शो हो जाएगी, जो अपना क्रेडिट कार्ड का ऑफर वगैरह वो यहाँ पे शो हो जाएगी। तो यहाँ पे बता रहे कि three percent cashback on Paytm, यहाँ पे ट्रेवल, मूवीज़ एंड मॉल। तो बेसिकली वो आपको पेटीएम के अंदर तीन परसेंट कैशबैक मिलेगी। और यहाँ पे दो दो परसेंट कैशबैक बता रहा है कि ऑन ऑल पेटीएम ऐप्स, यहाँ पे जो आप पेटीएम ऐप्स वगैरह यूज़ करते हो यूपीआई, तो उसमें से आपको जो है पेटीएम ऐप जो सपोर्ट करते हैं ना उसमें आपको दो परसेंट मिलेगी। और यहाँ पे ऑल अदर ऑर्डर स्पेंड, तो इसमें जो आपको एक परसेंट कैशबैक मिलेगी। तो लेकिन मेरे को इससे कोई मतलब नहीं है, हमारा मतलब है कि यहाँ पे इसको अप्लाई कैसे करना है और क्या एलिजिबिलिटी होगी। तो एलिजिबिलिटी की बात करें तो सबसे पहले मैं आपको मेरा जो सिबिल स्कोर है मैं वो दिखाता हूँ। सिबिल स्कोर मैं आपको बता देता हूँ, अभी फ़िलहाल के लिए करंट मेरा चल रहा है सात सौ तीन और यहाँ पे जो एक्सपीरिया है, एक्सपीरिया पे मेरा सात सौ बावन। तो अप्रॉक्स थोड़ा बहुत अच्छा ही है, इतना ख़राब भी नहीं है, इतना बुरा भी नहीं है, गुड पे है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे आपको नीचे पे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे अप्लाई बटन है। अप्लाई बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो कुछ डिटेल्स आपको फिल करना पड़ेगा।
जैसे कि यहाँ पर देखो ये एच डी एफ सी का है, पेटीएम एच डी एफ सी यहाँ पे टाइप अप किया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ज्वाइन हुआ अनलिमिटेड कैशबैक और यहाँ पे पैन कार्ड नंबर ऑलरेडी आपके पास सिलेक्टेड, मतलब अगर आप के वाई सी वगैरह करा लिया तो यहाँ पे सब कुछ शो हो जाएगी। और आपको यहाँ पे जो उसको टर्म्स एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए टर्म्स एंड कंडीशन आप चाहो तो उसको पढ़ लीजिएगा, जो अपनी मर्जी। तो फिलहाल मैं इसको एक्सेप्ट कर देता हूँ। एक्सेप्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कंफर्म पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। मैं कंफर्म पे क्लिक करता हूँ और देखता हूँ कि मैं इस कार्ड के लिए एलिजिबल होता हूँ कि नहीं। और अपनी जो पेटीएम की जो अपनी जो नंबर है ना उस पर एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी को डाल दीजिएगा। यहाँ पे मैं सक्सेसफुली डाल देता हूँ। तो मैं यहाँ पे ओ टी पी डाल देता हूँ और यहाँ पे डाल दिया हूँ और इसको वेरीफाई कर लेता हूँ, देखता हूँ कि हमारे नसीब पे क्या होता है, ठीक है। थोड़ा टाइम वेट कर लेते हैं और यहाँ पे ये थोड़ा टाइम रुकेगा, हम लोग देख लेते हैं कि एग्जैक्टली क्या होता है। तो यहाँ पे बता रहा है कि फोर मोर डिटेल्स तो before your card to ready is, तो यहाँ बता रहा है कि please complete your application before nine P M. तो मतलब अभी की अभी मतलब मेरे को ये कंप्लीट करना होगा। और यहाँ पे कुछ डिटेल्स यहाँ पे जैसे कि email ID, date of birth, यहाँ पे जेंडर चूज़ करना है और यहाँ पे ऑक्यूपेशंस क्या है वो मेरे को चूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे सैलरी या सेल्फ एम्प्लॉय, कंपनी नेम और यहाँ पे आपको वो सारी चीज़ भरना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप जो बिजनेसमैन है तो यहाँ पे बिजनेसमैन के लिए आपको बिजनेस या शॉप नेम और यहाँ पे जो प्रोफेशनल जो आपको जो कुछ भी है आप उसको भर दीजिएगा। मैं इसको भर देता हूँ फटाक से। तो मैं यहाँ पे जो एम्प्लॉय डिटेल्स पे सारे डाल दिया हूँ और यहाँ पे देखिए बता रहे हैं कि आधार कार्ड की जो आपका नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे आधार कार्ड के यहाँ पे इन लोगों ने साफ साफ यहाँ पे दिया हुआ है दिस एड्रेस, तो मतलब आपको एग्जैक्टली आपको अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आपको फिल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले पिन कोड, जो अपना पिन कोड वगैरह जो कुछ भी एड्रेस है सब कुछ आपको सेम टू सेम भरना पड़ेगा। तो मैं इसको सेम टू सेम भर देता हूँ सबसे पहले।
तो आपको यहाँ पे एड्रेस को फिल करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आएगी आपके रेजिडेंशियल क्या है, आप करंट एड्रेस पे और आपका घर जो है क्या है वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे ऑर्गेनिक सिलेक्ट कर रहा हूँ जो हमारी प्राइवेट है, तो इसको मैं ऑर्गेनिक सिलेक्ट किया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा टाइम रुकेगी और यहाँ पे डिपेंड करता है कि आप उसको क्लोज या रिफ्रेश किसी भी तरह की ऐसा कुछ भी मत कीजिएगा या बैक ऐसा मत कीजिए, क्योंकि आपका मतलब ये आपका चुना लग सकता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे थोड़ा टाइम वेट कर लेते हैं, इसको स्किप हम करेंगे नहीं क्योंकि ये बहुत बड़ा मायने रखता है, क्योंकि अभी जो है ये फाइनल स्टेप है। तो यहाँ पे बताइए कॉन्ग्रेचुलेशन मोहम्मद, तो मेरा जो मैं ऑलमोस्ट मैं यहाँ पे अप्रूवल हूँ इस कार्ड के लिए। और मैं यहाँ पे आप चाहो तो इसका कार्ड में ये जो नेम जो है आप उसको मॉडिफाई भी करा सकते हो, इसमें डिपेंड नहीं है कि आप उसको आपका जो बाय डिफ़ॉल्ट आया है वो आपको डालना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले आपको मदर नेम आपको डालना होगा, जो अपना मदर नेम है वो आप यहाँ पे उसको डाल दीजिएगा। तो आपके अगर आप मदर नेम मतलब बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो उन लोगों को मदर नेम मतलब पता नहीं होता है कि कहाँ पर है एग्जैक्टली। मोस्टली हंड्रेड में ninety nine point nine percent लोगों को पता होता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि जो बड़े बुजुर्ग लोग होते हैं उन लोग को मदर नेम याद ही नहीं रहता है शायद, तो ऐसा होता है। तो आप मदर नेम पैन कार्ड को आपको देखने को मिल जाएगी, आप उसको डाल दीजिएगा।
ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपकी मदर नेम ही यहाँ पे डालना है, आप मदर नेम इसमें ऐसा आईडी कार्ड देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, कुछ भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे आप जो एनुअल, अगर आप जो बिजनेसमैन सिलेक्ट करते हो तो आपको यहाँ पे एनुअल टर्नओवर आपको दिखाना पड़ेगा। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे चार लाख दे रहा हूँ, तो अप्रोक्स मेरा टर्नओवर जो होती है एनुअल वो चार लाख के अप्रोक्स हो जाती है। तो यहाँ पे आपको जो एड बिजनेस एड्रेस आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, जो अपना एड्रेस बिजनेस है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो, या तो अपनी करंट एड्रेस के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, या आपके पास ऑफिस एड्रेस है वो आप यहाँ पे उसको डाल दीजिएगा। और don't worry, यहाँ पे और एक चीज़ ख्याल रखिएगा कि ये सारी चीज़ जो आप डाल रहे हैं ना, आपको के वाई सी के टाइम आपको सब कुछ पूछे जाएगी, तो आप उसको अगर आपको होता है कि आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट रख लीजिए, इस किसी दूसरी मोबाइल पे देख देख के आप उसको के वाई सी वगैरह करा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे सब कुछ फिल कर दिया हूँ और यहाँ पे सेव बिजनेस एड्रेस पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ और ये हमारा मतलब लगभग सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। और आप जो इसको बहुत ही केयरफुली डालेगा, अगर आप कुछ गलती करते हो तो भैया एक ही गलती की वजह से आपका कार्ड रिजेक्ट हो सकती है। वैसे आपको यहाँ पे ये ज़रूरी नहीं कि आपको यहाँ पे मिल जाएगी मतलब ऐसा, लेकिन आपका मतलब एक तो हंड्रेड में से एट्टी परसेंट आपको मिल गई है। तो यहाँ पे एक ये डिजिटल लॉकर आपको वेरिफिकेशन कराना होगा, जैसे कि पैन कार्ड, आधार कार्ड, आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट का वक्त लगेगा आपको ये कराना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एक रीडायरेक्ट कर देगी आपके एक वेबसाइट के अंदर, तो आपको वहाँ पे आप जो अपना आधार कार्ड जो है वो आपको डाउनलोड करना है और उसको ऑफलाइन, इसको के वाई सी कहते हैं, वो ऑफलाइन के वाई सी कराना पड़ता है। तो बेसिकली ये मतलब हर बैंक में ही होता है। तो फिलहाल के लिए हम लोग यहाँ पे ये रीडायरेक्ट कर दिया है, यहाँ पे please wait to redirect website. यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, I agree. तो यहाँ पे I agree करने के बाद आपको यहाँ पे जो अपना आधार कार्ड का नंबर जो है वो आप इसको सिलेक्ट करेंगे और आधार कार्ड नंबर सिलेक्ट करने के बाद आपको आधार कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर करना है और आपको फ़ोटो डालने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको आधार कार्ड नंबर एंटर करना है और एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे जनरेट ओ टी पी पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जनरेट ओ टी पी क्लिक करता हूँ और मेरे पास अभी ओ टी पी आने वाला है। थोड़ा टाइम वेट करते हैं और मैं यहाँ पे इस वीडियो को स्किप मतलब मैं ऐसा स्किप कट कट कर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कुछ गलती करते हो तो आपकी कार्ड रिजेक्ट होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। अभी हम लोग इसको क्या करते हैं कि जो ओटीपी है वो हम इसको फिल कर देते हैं और ये थोड़ा टाइम घूमेगी। किसी भी तरह के आप जो इसको बैक या आप जो रिफ़्रेश मत कीजिएगा क्योंकि ये बहुत बड़ा है। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ रिफ़्रेश या बैक मत कीजिएगा, जितना टाइम ले सकता है वो ले, उसको लेने दीजिए। और मैं भी आप इसको मतलब ऐसे ही छोड़ रहा हूँ, टाइम लेने देता हूँ। और मैं आपको कुछ डाउट जो है ना मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आप जो आप सबसे पहले स्टेप जो आप मुझे यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन मिल गए ना आपको, तो don't worry. अगर आप जो वीडियो के वाई सी के टाइम पे आपको अगर आप मतलब उसको सब कुछ वीडियो के वाई सी कंप्लीट करा दिया है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपको कार्ड लिमिट मिल जाएगी। और don't worry, हो सकता है छोटा बड़ा आपको अमाउंट मिलेगी लेकिन आपको कार्ड मिल जाएगी। तो यहाँ पे बता रहे कि office to step complete your video K Y C verification to यहाँ पे। तो फिलहाल के लिए मैं, मैं तो अभी नहीं कर सकता क्योंकि साढ़े नौ बज चुके हैं, मैं अभी कर नहीं सकता क्योंकि आठ बजे से पहले कराना पड़ता है। यहाँ पे सुबह दस बजे से लेकर शाम तक आठ बजे, मंडे टू सैटरडे। तो यहाँ पे मैं आज तो नहीं होगा, तो वैसे आज है फ्राइडे, कल हो सकता है, कल है सैटरडे तो कल हो सकता है। तो यहाँ पे स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिमाइंडिंग नीचे जो ऑप्शन आया ना रिमाइंडिंग फोर लैक्स जो एनुअल टर्नओवर है वो आपको कुछ पूछा जाएगी, तो ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप सब कुछ याद रख लीजिएगा। तो मैं आपको बेसिक कुछ डिटेल्स यहाँ पे बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप जो इसको अलाउ करेंगे के वाई सी गेटवे पे आने के बाद आपको यहाँ पे अपनी एक blank paper blue and black आपको एक पेन लिखना पड़ेगा, मतलब रखना पड़ेगा अपने पास, और आपको original Aadhaar card and PAN card आपको रखना पड़ेगा। रखने के बाद आपको उसके सामने साइन करना पड़ेगा और जो डिटेल्स आपको पूछेंगे, अगर आप के वाई सी कंप्लीट सक्सेसफुल करा लिया है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आपको तीन से चार दिन के अंदर अपना जो है के वाई सी डिटेल्स अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद आपका कार्ड जो है इशू हो जाएगी और पाँच से दस वर्किंग डेज़ के अंदर अपनी कार्ड जो है अपनी होम एड्रेस पर डिलीवर हो जाएगी। और वैसे आप जो आप ऑनलाइन भी इस कार्ड को ट्रैक वगैरह कर सकते हो। और आपको इस वीडियो को कैसे लगा आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको वीडियो की केवाईसी के लिए आपको फुल वीडियो चाहिए तो मैं उसको भी एक वीडियो बना के दूंगा, आप नीचे कमेंट कीजिएगा, क्योंकि मेरा वीडियो केवाईसी कल है तो आप उसको मतलब डेफिनेटली इसको कीजिएगा। मैं आपको वीडियो केवाईसी के सारे डिटेल्स स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा। और कितना लोग यहाँ पे एलिजिबल हुए हैं मेरे को यार नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।